आप देखरे हैं मेरे अपने चैनल ट्रॉपिकल पिंगुई कैसे आप लोग सब आशा कुर्तिक आप लोग सब बहुत जादा अच्छ होंगे आज का ये जो वीडियो है ये बहुत जादा effective और बहुत जादा अच्छा वीडियो है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ जो बाल सफेदी का जो प्रॉब्लम आज कल बहुत किसी को फेस हो रहा है इससे कैसे हम छुटकारा पास सकते हैं मेरा जो बाल है ये नाच्रली ब्लैक है लेकिन एक वक्त था कि मेरे बाल भी premature gray होना शुरू हो गया था और उस वक्त से मैंने बहुत सारे remedy ट्राई किया है जो सारे effective remedies है वो मैं आपके साथ share करूंगी और मैं ऐसे बहुत सारे remedy आपके साथ ला रही हूँ मैंने आज तक मेरे बालों पर black color नहीं किया है जो सारा color है मेरे बालों पर नाच्रली आया है और आप खुद ही देख सकते कि मेरे बाल नाच्रली black है और shine की बारे में आप मुझे पूछिए मत क्योंकि मेरे बालों में बहुत अच्छे shine है और ये सारा जो चीज है ये मैं natural products से ही मेरे बाल पर लाई हो तो आज एक वैसे ही remedy में आपको बताऊंगी जो कि natural है और बहुत ज़ाद effective है do try at home or let me know तो चली इस remedy को बनाते है इसके लिए हमें चाहिए पानी ये normal पानी है मैंने यहाँ पर यूज किया है एप रॉक्स दो ग्लास पानी और ग्लास का साइज वो सब की घर में है और जो मेरे जैसे चाई लवर है उनके घर में तो जरूर होगा और वो है चाई पती यानि टी लीव आप कोई भी ब्रांड का टी लीव यूज कर सकते हैं कोई भी specific नहीं है तो हम इसका बनाने वाले है चाई और आज हम अपने बालों को black tip लाएंगे प बलाएंगे black tea और black tea में बहुत जादा quantity पे tannic acid पाया जाता है जो कि हमारे बालों को dark यानि black करता है black tea में बहुत जादा quantity पे caffeine भी पाया जाता है और उसके साथ antioxidant भी पाया जाता है तो थोड़ा सा ड्राइ कर देता है बालों को तो अगर आप ये black tea rinse लेते है तो उसके ब बालों को टीब कंडिशनर शेयर किया है जो कि बहुत जाते ऐफेक्टिव है और इसके साथ ब्लाएंग टी हमारे बालों को black to करता ही है और उसके साथ हेर ग्रोथ के ली भी प्रोमोट करता है एक हद तक और उसके साथ और एक benefit है वो ये है कि हमारे बालों में बहुत बहु बहुत अच्छा लगता है बाल तो हमारे जो next और last ingredient है ये सब के घर में होता है ये है नमक जी हमें चाहिए नमक इसके बाद आप एक चमच नमक यूज कर सकते है यहां पर तो ये ब्लैक टी के साथ अगर हम थोड़ा सा नमक यूज करते है ना तो हमारा जो बालों का जो कल को अवाइड भी कर सकते हो और हां कोई भी प्रोड़क्ट यूज करने के पहले हम एलगी टेस्तों करते ही है तो आप एलगी टेस्स कर लीजिए अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो तो ही आप ये रमेडी फॉलो कीजिए और इसके साब मैं बहुत सारे और भी रमेडी ल बना देना तो चलिए अप देख लेते कि ये ब्लैक टी रिंस को हम कैसे बनाएंगे तो चाय बनाने के लिए हम क्या करते है ओविसली पतिला पहले जडाते है ठीक वैसी हम पहले पानी को चड़ाएंगे और उसे हम अच्छे से उबाल आने देंगे पानी में और उसमें हम अच्छा से बनाना है जो हम दुकान में चाकर कहते है ना कि सदर दे रहा है बहुत अच्छा से इक स्ट्रॉंग टी बना दो वैसा है वाला स्ट्रॉंग टी बनाएंगे मैंने यहां पे भर-भर के दो चमज चाटपति डाला है आप इससे भी स्ट्रॉंग बना सकते है और आप के बाद हमें इसी बॉल करना है तो एप्रॉप्स मैने इसे पाथ से से मिनिट तक मैने इसितना साथ मिनिट तक जाड़ किया था और इसके बाद मैंने इस पी ढाल दिया था नमख और फिर से मैंने इसे और थोड़ा उबाला था ताकि और भी स्ट्रोंग आजा और इसका जो रेजल्ट है यह बहुत जादा एफेक्टिव हो करें कि आप इतना सा पानी रखें कि आप मतलब दू सके अच्छे से कि आप बालों का लेंद डिफरेंड हो सकताय मेरे से तो इसे लिए आपको ट्रोंग बनाय की जैसे कि मैंने आपको कहा कैक्ग कि तो दोस्तो बाल सफित होने का बहुत सारह कारंण हो सकता बस यही नहीं कि हम यह डाई लगाएंगे और सही हो जाएगा ऐसा नहीं होता है बहुत सारा टाइप का रिजन होता है जैसे एक तो है बहुत आजकल बहुत किसी का प्री मैचियो ग्रेंग हो रहा है किसी किसी का मैं तो बच्चों को भी देखती हूँ कि उनका ग्रे हो रहा है और कभी-कभी हेल्थ प्रॉब्लम के वज़से हम कुछ-कुछ फूड हम इंक्लूड नहीं करते हमारे डायेट पर उसके लिए भी हमारा हेर प्री मैचियो ग्रे हो जाता है अगर आप चाहते हूँ कि मैं एक वीडियो बनाओ जिसमें बताओ कि कौन सा-कौन सा फूड हमें खाना चाहिए हमारे बालों को और हमारे स्किन को अच्छा रख हो जाता है और और एक रीजन यह है सपोस आपने रीजेंटली अपने जो जगा है अगर आपने जो पानी है वो एंवर्यमेंट चेंज हुआ है तो उसके लिए भी बाल प्री मैचियो ग्रे होना शुरू हो जाता है तो असे बहुत सारे रीजन है अच्छली समें तो मैं कुछ-कुछ पॉइंट्स बदा रही हो तो देखिए हमारा ब्लैक टीप बन गया है यह बहुत स्ट्रॉंग बनाए गाई और आप कलर ही देखिए तो यही बन गया हमारा नाचुरल डाई और अब हम इसको फिल्टर करेंगे क्योंकि अदर्वाइस फिल्टर नहीं करने से जो चायपती की छोटे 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 पती है यह आ जाएगा और उसके बदो बालों में फर्ज जाएगा तो इसके लिए आप बहुत अच्छा एक फिल्टर यूज करें चलनी जिसे कहते हैं और आप देख सकते हैं कि हमारा यह जो नाचुरल हेर डाई बन के तयार ह तो यूज करने के पहले फिर से एक बार बोल दूँ आप अलरजी टेस कर ले क्योंकि आपको अलरजी हो सकता है आप चाहे तो इससे भी स्ट्रॉंग बना सकते हैं और इसके बाद मैं आपको भी दिखाने वाली हूँ कि हम इसे कैसे यूज करेंगी हमारे बालों पे तो इस आप शैंपू कर ले और उसके बाद आपने जो यह जो नाचुरल हेर डाय बनाया है यह आप यूज करें तो चली आप देख लेते हैं इसका डेमो तो मेरा बाल अभी कंप्लीटली क्लीन है मैं शैंपू यूज नहीं करती हूँ लेकिन अगर आप शैंपू करते हैं तो एक बाउल में हम कैप्चर करते हैं मतलब जो भी सारे हमने रिंज लिया है उसे हम लेते हैं ताक कि इसमें प्रोड़क्ट वेस्टेज ना हो और जाद से जादा रिंज हम अपने बालों को कर पाए यह जो हमने हैर रिंज बनाया है या फिर बनाया है इसके तो आप देख सक मैं मुस्ट आफ दा रिंज में जब करती हूँ तो मैं ऐसी लगाती हूँ और आप एक बार एक करके देखे सच पर आपका प्रोड़क्ट वेस्टेज बहुत हब तक कम होगा और रेजल्ट तो मैं अपसाइड डाउन करने से सच में कर्ली हेर में बहुत अच्छ होता है और मैं बता दू मैं कर्ली गर्ल मेथर्ड फॉलो करती हूँ तो अगर आप कर्ली गर्ल मेथर्ड फॉलो करना चाहते हो तो आप मेरे चैनल चेकर सकते हो तो इसके बाद मैं यह लेने की बाद मैं नौर्मल पानी से मेरे बाल को दो दी हूँ और उसके बाद मैंने कंडिशनर य अगर आप मुझे पूछे तो मैं बताऊंगी कि आप इसे weekly once use करिए two to three months use करिए home remedies ऐसा ही होता है आपको थोड़ा सा समय देना पड़ता है उसकी बाद ही आपको result आप उसका समझ आता है तो आप देख सकते कि मेरे बालों का मतलब मैं और क्या ही बोलू जो color और इसका साथ जो shine आया है इस black tering से बहुत ज़ादा amazing आया है तो I hope आपको मेरा ही video अच्छा लगा होगा मेरे वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो please मेरे वीडियो को like करे share करे और हाँ मेरे चन को subscribe करना ना भूलेम मैं मिल दू मेरे नेक्ट्स वीडियो पर वित ये निव टॉपिक तिल देन आपर ये खुश खाई किल देन रेविट बाए बाए मैं लबली फ्रेंड